जब चैलेंज में थी तो दारा 370 को क्यों नहीं रोका गए आप तो ज़ज रहे साब उपर वाले से तो डरिये फायरूक साब से इतना मट डरिये इसकाम दराना नहीं है आप लोगों को काम है दराना हम दराते हैं मानेवर उसका जवाब में आपके बात दूँगा नहीं दे सकते हैं कुछ सदस्यों ने बात के अंदर दादा धैरिये से सुनना पड़ेगा अंत में बताऊंगा अंत में बताऊंगा तब तक आप तोके बगर बैठें मानेवर कुछ कानूनी और समविदानिक मुद्दे खड़े कर पहले एक मौरल बात लाए कि इस कानून के अंदर आप एमेंडमेंड लेकर आये हो वो कानून ही कौर्ट के सामने चैलेंज मसुदी साब तो हाई कौर्ट के जज रहे विद्वान नयायदीस रहे है अधिवक्ता अच्छे ही होंगे तभी तो जज बने होंगे मैं उनको कहना चाहता हूँ दारा 370 भी काफी साल तक चैलेंज में रही क्यों नहीं रोका उसको जब चैलेंज में थी तो दारा 370 को क्यों नहीं रोका गया और आज आपको कानून की मर्यादा याद आ रही है फिर भी मैं स्पष्टता करना चाहता हूं आपकी ही पिटीशन है आप पिटीशनर हो इस पर स्टे मांगा गया था स्टे पर बहस हुई नयाएदी सोने सुनवाई करकर स्टे देने से इंकार किय स्टे देने से स्टे देने से इंकार कि स्टे देने से इंकार के मैं बहुत responsibility के साथ यहां बोलरा हूं कोई इस नहीं कोई स्टे नहीं कहा कि हम समाथ करें Peak이 जो एडیमिट फुद ही होता है कि नहीं आ इंडि मेड होने से कुछ नहीं होता स्ट्रे करना पड़ता है और्डने में स्ट्रे करना पड़ता है महने वहर जब Tक आप तो ज़ज रहे साब उपर वाले से तो डरिये फायरूक साब से इतना मत डरिये मानेवर मानेवर पीटीशन एड्मीट होने से फिर भी डरते हैं बोलिए आप लोगों को काम है दराना मानेवर उसका जवाब मैं आपके बाद दूगा नहीं दे सकते आप नियमों के अनुसा नहीं दे मानेवर मानेवर जब कोई भी पीटीशन सुप्रीम कौर्ट के सामने जाता है अगर सुप्रीम कौर्ट उसको स्टे नहीं देता है तो तब तब यथास्तिती बनती है और यथास्तिती ये है कि राष्ट्रपती महोदय ने इसको कानून को बनाने का काम पूर्ण कर दिया है यह यथास्तिती है इसके लिए मैं इसके अंदर एमेंडमेंट लेकर किसी भी समय पर आ सकता है